जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे दोस्तों ब्रह्म मुहूर्त में इस एक मंत्र जाप से कर ले दुनिया मुट्ठी में। आप पूरी दुनिया को आप मुट्ठी में कर सकते हैं। ब्रह्म मुहूर्त वो समय है दोस्तों जिस समय आप किसी भी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप जब मैनिफेस्ट करते हैं कोई भी विश तो आपका मैनिफेस्टेशन काम ही नहीं करता। क्या समस्या होती है? समस्या होती है सबसे बड़ी कि आपका फोकस नहीं होता, आपका मन शांत ही नहीं होता। ब्रह्म मुहूर्त में भी आपको वो चीज़ नहीं मिल पा रही है जो इतने दिनों से आप प्रयास कर रहे हैं। एक वो रास्ता बताने जा रही हूँ जिससे बहुत आसानी से अपने माइंड को आप, अपने मन को आप शांत कर पाएंगे और उस समय में आप अपनी इच्छाओं को बहुत जल्दी मैनिफेस्ट कर पाएंगे। अपने विश को आप 100% मैनिफेस्ट कर सकते हैं, बस इस टेक्निक को अपना लें। करना क्या है दोस्तों, ब्रह्म मुहूर्त बहुत ही जादुई समय होता है। वो एक ऐसा समय जिस समय उसे आप अमृत बेला कह सकते हैं और आप जगते हैं तो बल, बुद्धि, विद्या, हर चीज आप अट्रैक्ट कर सकते हैं। करने का तरीका होना चाहिए। तो आपको क्या-क्या करना है, इस किस तरह से ब्रह्म मुहूर्त को यूज करके अपने जीवन को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं आप, आज की वीडियो में मैं बताऊंगी। और वो मंत्र बताऊंगी जिस मंत्र के जाप से आप जीवन में हर चीज पा सकते हैं और जब उसे आप ब्रह्म मुहूर्त में जपेंगे तो स्वतः ही वो सब कुछ पाएंगे जो आप पाना चाहते हैं। वो सब कुछ जानने के पहले ये जान लें दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर पहली बार है तो ये जान लें कि मैं Ambika Sharma, आपकी एस्ट्रोलॉजर, टैरो रीडर, जो आपके लिए लाती हूँ छोटे-छोटे उपाय, ऐसे ऐसे मंत्र जो बहुत ही प्रभावशाली होते हैं लेकिन जिसे करना बहुत आसान होता है। अगर मेरे चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि इस तरह की जानकारी मैं हमेशा अपने चैनल पर लाती हूँ। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने के पहले कमेंट बॉक्स में जय माता की लिखना ना भूलें। माता रानी की कृपा आप सारे व्यूवर्स पे बनी रहे, ऐसी मेरी माता रानी से प्रार्थना है। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। 3 बजे से लेके 5:30 बजे का समय होता है ब्रह्म मुहूर्त का समय, और इस समय अगर आपकी नींद खुलती है तो दोबारा ना सोएं। अपने कुछ कार्य जो आप पूरा करें आपके जीवन में, आपके लक्ष्य को प्राप्त करने में आपकी बहुत बड़ी मदद करेगी। करना क्या है आपको, उठ जाए, ठंड का टाइम है, नहीं स्नान कर पा रहे कोई बात नहीं है, हाथ पैर धो लें, स्वच्छ हो जाएं और शुद्धता से करें तो ज़्यादा बेहतर है। उसके बाद एक ऐसी जगह पे बैठ जाए, ज़रूरी नहीं है कि आप ज़मीन पे आसन बिछा के बैठे, साफ सुथरे जगह पे बैठे जहां आप शांति से बैठ सके, वहां बैठ जाएं और इस मंत्र का जाप करें। उस समय में आप इस मंत्र का जाप ही नहीं, सिर्फ सुनेंगे भी तो भी फायदा होगा। सुनते समय अपने जो भी इच्छा है उसे विजुअलाइज करते जाएं और मंत्र को सुनते जाएं, आपकी इच्छा बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। तो कौन सा है वो मंत्र? मंत्र है दोस्तों माँ गायत्री का ये अद्भुत मंत्र, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ये एक अद्भुत चमत्कारी मंत्र है दोस्तों। इस एक मंत्र से मैंने अपने जीवन में बहुत कुछ पाया है।
आप भी पा सकते हैं। बस आप इस मंत्र को जपना शुरू कर दीजिए। मन एकाग्र नहीं हो रहा, कोई बात नहीं, मंत्र को जपना शुरू कर दीजिए, आपका मन एकाग्र होने लगेगा। आप अपने जीवन में जो चीज़ पाना चाहते हैं धीरे धीरे उसके करीब पहुंचने लगेंगे। और इस मंत्र को आप ब्रह्म मुहूर्त में जब जपते हैं तो आप ब्रह्मांड आपके लिए कार्य करना शुरू कर देता है। एक मंत्र के जाप से आपके अंदर शांति का वास होता है, आपका ऑरा मजबूत होने लगता है। कोई भी चीज़ आप पर अटैक नहीं कर सकती, क्योंकि ऑरा इतना मजबूत हो जाता है कि आप जब इस मंत्र का जाप करते रहेंगे तो कभी आप को बुरी नज़र नहीं लगेगी। लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं उस लक्ष्य को भी प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों, इतने प्रभावशाली, इतने फायदेमंद मंत्र को आप अगर ब्रह्म मुहूर्त में जपते हैं तो पूरी दुनिया आपकी मुट्ठी में हो जाएगी। करके देखिए ये दोस्तों, बहुत कुछ बदलेगा आपकी लाइफ में। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगी ऐसे ही किसी विशेष जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching.